Lucknow Super Giants बहुतों की फेवरेट टीम होगी और सबसे बड़ी बात ना, शुरुआत में होता है ना कि टीम के नाम बड़े रहते हैं लेकिन दर्शन छोटे हो जाते हैं, तो थोड़ा सा उसी कैटेगरी में ये टीम आती है। हमेशा फैंस उम्मीद करते हैं कि भाई टीम इनकी बैलेंस दिखाई दे रही है, काफी अच्छी है, ऑलराउंडर से भरी पड़ी रहती है और टीम अच्छा करेगी, लेकिन अल्टीमेटली हमें क्या होता है, निराशा ही हाथ लगती है। तो फिर उस निराशा को कैसे दूर कर सकते हैं? निराशा को ये दूर ऐसे कर सकते थे कि IPL Auction में थोड़ा अच्छा पिक्स लेते, जो कमियां थी उसको खत्म करते और फिर इस एक बार फिर से नई उमंग के साथ IPL में उतरते। तो IPL Auction तो खत्म हो चुका है, अब देखना ये है क्या ये जो इनकी कमियां थी उसको ये इस ऑक्शन में दूर कर पाए हैं या फिर से वही बुरा हाल होने वाला है। नमस्कार, मैं हूं आपका फेवरेट सिद्धांत त्रिपाठी और हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Lucknow Super Giants के ऑक्शन एनालिसिस की कि कैसा गया इनका ऑक्शन, क्या कमियां थी उसको पूरा किया कि नहीं, और मैं यहां पे इनको कहां तक पहुंचते हुए देखता हूं, तो ये सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले यार वीडियो को कर दीजिए जल्दी से लाइक और शेयर, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। चलते हैं वीडियो में, तो देख लेते हैं कि क्या था इनका स्क्वाड ऑक्शन से पहले, क्योंकि स्क्वाड देखेंगे तभी तो पता चलेगा क्या कमियां हैं। तो अगर आप स्क्वाड देखेंगे तो इनका स्क्वाड काफी सेटल्ड है, सही मायने में सेटल्ड है। लेकिन एक ट्रेडिंग इन्होंने किया था, क्या किया था, देवदत्त पाडिकल को इन्होंने लिया है अपने स्क्वाड में, ठीक है, और किसको दिया, आवेश खान को ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो आवेश खान जो कि थोड़ा सा गलत टाइम पे उन्होंने ट्रांसफर किया, इस समय फॉर्म बड़ा अच्छा चल रहा है, ठीक ही ठाक है मतलब, तो आवेश खान को ट्रांसफर किया तो इनके पास एक अच्छा इंडियन पेसर थोड़ा कम हो गया, तो एक कमी तो वहां पे है। दूसरी बात, इनके पास ओवरसीज पेसर में मार्कवुड है जो कि काफी अच्छे गेंदबाज हैं, ठीक है, लेकिन कहां पे लेग बिहाइंड करते हैं, वो है इंजरी पे। वो पता नहीं कब इंजर्ड हो जाते हैं, और जब इंजर्ड हो जाते हैं तो उनका रिप्लेसमेंट भी इस टीम के पास होना चाहिए, क्योंकि मजबूरी है उन्हें खुलाना, क्योंकि इनके पेस में अगर आप देखेंगे ना तो इंडियन पेसर बहुत तगड़े वाले नहीं है, टैलेंटेड है नो डाउट, लेकिन बहुत तगड़े वाले में जाएंगे, मैच विनर हैं, वो उस पर आपको डाउट होगा, ठीक है। तो इनको एक ओवरसीज पेसर तगड़ा चाहिए था, खासकर मार्कवुड को असिस्ट करने के लिए, ठीक, तो वो एक बड़ा पॉइंट था। तो पहला क्या था, पहला तो इनको एक अच्छा इंडियन पेसर चाहिए था, दूसरा असिस्ट करने के लिए इनको एक पेसर चाहिए था, मार्कवुड जब इंजर्ड हो तो वो खेले। एक और बात है कि इनके पास मार्कवुड का बैकअप में नवीन उल हक थे, ठीक है, और नवीन उल हक को ये मोस्टली खिलाएंगे भी लखनऊ के पिच पे, जहां पे टर्न होगा, कटर्स फंसेंगी ना, वहां खिलाएंगे, ठीक है। तो वो तो कंफर्म है कि मार्कवुड शायद वहां लखनऊ पे ना खेलें, वो बाकी सब जगह खेले, लेकिन जहां पे इंजरी हो गई तो उनका बैकअप कोई होना चाहिए, एक पॉइंट। दूसरा जो है, इनको एक और झटका लग गया यार, वो ऑक्शन से संबंधित नहीं है, नवीन उल हक बैन हो सकते हैं IPL से, क्योंकि एनओसी शायद ना मिले, लेकिन ज्यादा चांसेस भाई IPL है तो अफगानिस्तान बोर्ड भी दे ही देगा, तो मैं मान के चल रहा हूं वो अवेलेबल रहेंगे। तो इन दो जगहों पे ये टीम लैग बिहाइंड कर रही है। पिछले सीजन एक और पोजीशन था जहां पे ये लैग बिहाइंड कर रहे थे, लेकिन वहां पे ये किसी को भी एडजस्ट कर सकते हैं क्योंकि प्लेयर्स हैं इनके ठीक ठाक। वो है नंबर तीन पोजीशन पे, तो वहां पे किसी ना किसी को एडजस्ट कर लेंगे, तो वो मैं कमी में गिन नहीं रहा हूं। तो देखिए इनका जो ऑक्शन से पहले रिक्वायरमेंट था वो देख लेते हैं। टैलेंटेड इंडियन पेसर एक चाहिए था, backup of injury prone Mark Wood चाहिए था। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस बार ओपन करेंगे नहीं कौन, KL Rahul, ये मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट होंगे, ठीक। तो मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट होंगे तो क्या इनके पास ओपनर्स हैं? तो ओपनर्स इनके पास अच्छे खासे हैं, ठीक है। तो उस पर ज़्यादा वो नहीं है कि ओपनर इनको बढ़िया लेना था, उस पर मतलब कोई सवालिया निशान नहीं है। तो कुल मिला के कमियां इनकी ये दो मेन है। अब बात कर लेते हैं कि इन्होंने किन किन प्लेयर्स को खरीदा है। तो देखिए ज़्यादा इनका बजट भी नहीं था तो बहुत ज़्यादा ये ऑक्शन में गए भी नहीं है, लेकिन प्लेयर जो खरीदा है उसमें ठीक ठाक जो अवेलेबल थे उनको लिया हुआ है। एक इन्होंने शिवम मावी को ले लिया है, दूसरा इन्होंने किसको लिया है, डेविड विले को। ये दो इनके मेन भाई हैं। और तीसरा एस्टन टर्नर को लिया है, वो बेसिकली बस ऐसे ही ले लिया कि बजट है भाई ले लो, आ, नहीं तो एस्टन टर्नर की इस टीम में जरूरत नहीं है। स्टोइनिस है, पूरन है, कृणाल पांड्या है, तो कहाँ खिलाएंगे टर्नर को, तो टर्नर खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे। तो कुल मिला के ये दो पे इनका फोकस था, एक इंडियन बैकअप पेसर और एक इंडी ओवरसीज पेसर जो मार्कवुड अगर नहीं खेले तो उनके जगह खेल सके, तो डेविड विले को लिया हुआ है। तो कुल मिला के ऑक्शन में देखिए जो इनकी दो कमियां थी ना, उसको इन्होंने पूरा तो किया है, सिंपल सी बात है, पूरा किया है। लेकिन अगर आप बात करेंगे क्या आप उसको उसको जो उन्होंने पूरा किया है उसको 10 में से 10 नंबर दे देंगे, तो मेरा जवाब होगा नहीं, क्योंकि ना ही शिवम मावी उस इंपैक्ट वाली गेंदबाजी, मतलब वैसी इंपैक्ट वाली गेंदबाजी कर पाए हैं IPL में, और ना ही डेविड विले उस हिसाब से गेंदबाजी कर पाए हैं IPL में, ये कभी भी मैच विनर नहीं रहे हैं। तो मैं इन दोनों को मतलब बाई तो इन्होंने जरूर किया है, लेकिन नंबर अच्छे नहीं दूंगा, बहुत अच्छा नहीं दूंगा, ठीक ठाक वाले में रखूंगा। तो अब देखते हैं कि क्या होगा इनका प्लेइंग 11 इन इस ऑक्शन के दम पे और पहले के प्लेयर्स के दम पे। तो मैं आपको पहले ही बोल चुका, इनकी टीम ऑक्शन में नहीं भी जाती ना तो भी इनकी टीम थोड़ा सेटल्ड ही थी, तो टीम में ज्यादा कमी आपको दिखाई नहीं देगी। आपको मोस्ट प्रॉब्ली काइले मायर्स और क्विंटन डिकॉक में से कोई एक खेलता हुआ दिखाई दे। लॉजिकल बात तो यही बोलेगा कि भाई डिकॉक को खिला लो, लेकिन ये काइले मायर्स को भी प्रेफर कर सकते हैं। लास्ट सीजन दो तीन मैचों में अच्छा खेल दिया था। बाकी देवदत्त पार्टिकल को लाए हैं तो खिलाना भी मजबूरी है, अगर उनको दे देते हैं एक साइड से एंकर का रोल तो इनके लिए अच्छा होगा। तीसरे नंबर पे KL Rahul, नंबर चार पे निकोलस पूरन, नंबर पांच पे स्टोइनिस, नंबर छह पे कृणाल पांड्या, आयुष बदोनी है नंबर सात पे। उसके बाद मार्कवुड नवीन उल हक में से पिच कंडीशन के हिसाब से कोई खेलता हुआ दिखाई देगा। रवि बिश्नोई है, शिवम मावी है, मोहसिन खान है, ये इनका प्रोबेबल इलेवन होना चाहिए। अब बात करते हैं इंपैक्ट प्लेयर में ये किसको लाएंगे, तो इंपैक्ट प्लेयर में ये यश ठाकुर को भी ला सकते हैं, अमित मिश्रा को भी ला सकते हैं, के गौतम को भी ला सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन पिच कंडीशन। क्यों? क्योंकि लखनऊ में जो इनके छह सात मैचेज होंगे उसमें मोस्टली ये इंपैक्ट प्लेयर में स्पिनर को लाएंगे क्योंकि वहां टर्न होता है, ठीक। तो ये कुछ इनका कॉम्बिनेशन बन रहा है। अगर आप इनका कॉम्बिनेशन देखेंगे ना तो पहले तो ये वाला डिपार्टमेंट देखिए बहुत ही अच्छा है, मतलब फिनिशिंग वाला डिपार्टमेंट इनका अच्छा है, लोअर मिडिल ऑर्डर भी अच्छा है, तो उसमें ज्यादा कमी है नहीं। अगर हम टॉप तीन देखें तो एक देवदत्त पार्टिकल थोड़ा सा बोल सकते हैं बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन फिर भी ठीक ही ठाक हैं। और अगर वो एंकर का रोल करते हैं, क्योंकि इनके पास हिटर्स बाद में तगड़े हैं, निकोलस पूरन है, मार्कस स्टोइनिस है, Kyle Mayers, Quinton de Kock है, तो कुल मिला के एक मतलब वहां पे इनको एंकर वाला प्लेयर चाहिए था, तो वो देवदत्त पाटिकल को रोल दे दिया जाएगा। अभी विजय हजारे में भी उन्होंने अच्छा किया हुआ है, तो ये भी ठीक ठाक है। बस ये लैग बिहाइंड जो ओवर सॉरी डोमेस्टिक वाला पेसर था वो अच्छा होना चाहिए था थोड़ा, शिवम मावी से तो अच्छा हो ही सकता था, मैं उम्मीद कर रहा हूं। टैलेंटेड है शिवम मावी नो डाउट, लेकिन उतना प्रूव नहीं कर पाए इस लेवल पे, ठीक है। तो यहां पे ऑक्शन में ये थोड़ा सा मात खाए हैं। और दूसरा बैकअप वाला तो जरूरत पड़ेगी तब, तो वहां पे डेविड विले हैं बैकअप में, तो विले के लिए बैकअप में मतलब बैकअप में अगर हैं तो ठीक ही ठाक है भाई, उनको खेलना तो मोस्ट ऑफ द मैचेज में नहीं है। थोड़ा सा अगर हम इनके प्लेइंग 11 में वो देखें कि इनका बैटिंग कितना मजबूत है, स्पिन बॉलिंग कितना मजबूत है, पेस डिपार्टमेंट कितना मजबूत है, तो वो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए बैटर्स में इनके पास मैच विनर काफी हैं, डिकॉक हैं, काइले काइले मेयर्स डिकॉक जो भी है मैच विनर तो है ही है, राहुल है, निकोलस पूरन है, मार्कस स्टोइनिस है, मतलब चार चार मैच विनर होना ये दिखाता है कि इनकी टीम काफी अच्छी है बैटिंग डिपार्टमेंट में। बॉलिंग डिपार्टमेंट में अगर जाएंगे तो इनका स्पिन अटैक अच्छा है, रवि बिश्नोई विकेट टेकर हैं, कृणाल पांड्या रन रोकते हैं, जरूरत पड़ी तो बैकअप में स्पिनर्स हैं इनके पास, वो भी आ जाएंगे, ठीक है। पेस डिपार्टमेंट वहीं पे ये टीम थोड़ा सा लैग बिहाइंड करती है। मार्कवुड ये अच्छे हैं, नवीन उल हक स्लो कंडीशन में वो भी अच्छे हैं, मोहसिन खान बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं डोमेस्टिक में फिर से आने के बाद, इंजरी के बाद से भी, और काफी इंप्रेस किया है, तो ये दो अच्छे हैं थोड़ा, लेकिन मोहसिन खान को भी आप एकदम मैच विनर में फिलहाल नहीं रख सकते, शिवम मावी को भी एकदम मैच विनर में नहीं रख सकते। तो कुल मिला के इनकी टीम यहाँ पे थोड़ा सा लैग बिहाइंड कर रही है और देवदत्त पार्टिकल पे थोड़ा सा लैग बिहाइंड कर रही है, तो ये थोड़ा सा जो कमी था ना वो ऑक्शन में भी उतना दूर नहीं हो पाया है। तो कुल मिला के इनका ऑक्शन ना ठीक ठाक गया है, लेकिन बहुत ठीक नहीं गया है। फ्लोटर्स की बात करें तो दीपक हुड्डा हैं, अमित मिश्रा हैं, गौतम हैं, विले हैं, ये लोग कभी ना कभी आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। तो ये था इनके ऑक्शन का एनालिसिस। अगर आप पूछेंगे मुझसे कि कितना नंबर देंगे तो देखिए टीम इनकी बैलेंस दिखाई दे रही है, लेकिन इंडियन पेस डिपार्टमेंट में थोड़ा सा कमी है और उसी कारण मैं ऑक्शन में इनको 10 में से 8 रेटिंग दूंगा। अगर वो अच्छा पेसर कोई ले लेते ना भारतीय डिपार्टमेंट से, तो थोड़ा सा मैं इनको रेटिंग अच्छा दे सकता था। और अगर बात करें इनका रन कहां तक रहेगा, तो मैं इनको टॉप 4 में फिनिश होते हुए देख रहा हूं। रीजन टीम इनकी बैलेंस है और अगर ये अच्छा खेल गए तो फिर ये टॉप 4 में तो जरूर फिनिश करेंगे। अब उसके बाद फिर इनका कंपोजर रहेगा कि अटैकिंग खेलते हैं कि राहुल नहीं, बाकी सारे प्लेयर्स उस हिसाब से ढलते हैं कि नहीं, क्योंकि भाई फिर नॉकआउट मैचेज में तो जोर लगाना पड़ेगा। तो ये था लखनऊ टीम का ऑक्शन एनालिसिस। ऑक्शन ठीक ठाक गया, बहुत ठीक नहीं गया। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को टाटा बाय बाय, धन्यवाद।